जब आंखों में अरमान लिया और मंजिल को अपना मान लिया, जब इस आंखों में अरमान लिया और मंजिल को अपना मान लिया, तो मुश्किल क्या आसान क्या, जब ठान लिया तो ठान लिया। और आप लोग के लिए यहाँ से मात्र 10 मिनट में Chemistry के 10 गो प्रश्न तो लोग के याद करा दें, बुझा गई ना? मतलब कै गो तो लोग के 10 मिनट में 10 गो प्रश्न तो लोग के याद करा दें। बस खाली वीडियो ध्यान से देखिए जा, बुझा गई ना मेरे भाई, ध्यान से देखिए जा। 10 मिनट में 10 गो Chemistry के प्रश्न तो लोग के याद करा देम। फिर एक बाद जौन तो लोग के pdf बा तो लोग को ऐप पे मिल जाई आंसर सहित, ताकि जाके ओहिया से तो लोग आराम से एकरा के रिवाइज कर ला जाए, बुझा गेल ना? तो चलिए मेरे भाई, यहाँ से क्या करेंगे, अपने हम इस दसों क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं और आप लोग को क्या करना है, आप लोग इन्हीं को रिवाइज करना है। खाली वीडियो देखिएगा, आपको यह समझिए कि आपको एकदम खून में एकदम बस जाएगा, आप लोग चाह के भी एकरा के नहीं भूल सकते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ से देखिएगा, जिन भी मेरे भाई को, ठीक है ना, जिन भी मेरे भाई को यहाँ से pdf लेना होगा वो लोग चले जाएंगे प्ले स्टोर पे, Study With Dedication के नाम से ऐप है, ये कंटेक्ट नंबर है, यहाँ से आप लोग इस ऐप को डाउनलोड आराम से कर सकते हैं, ठीक है ना। और कोई भी दिक्कत होता है तो इन नंबर पर तो लोग कांटेक्ट कर सकला जा। तो यहाँ से मेरे भाई हमनी के चलते हैं, ठीक है ना। यहाँ से आते हैं क्वेश्चन नंबर वन आप लोग देखेंगे, ठीक है ना। यहाँ से आप लोग देखेंगे मेरे भाई क्या है, क्वेश्चन नंबर वन है इकाई सेल से क्या समझते हैं, ठीक है ना। इकाई सेल देखिए क्या होता है, किसी भी वस्तु का, ठीक है ना, मतलब जो बड़ा बड़ा वस्तु होता है वह छोटा छोटा चीज से मिलकर बना होता है। तो वह छोटे सी चीज को जिसकी पुनरावृत्ति करने से मतलब बड़ा पदार्थ बनता है, तो उस छोटी सी चीज को क्या कहते हैं हम लोग, इकाई सेल कहते हैं। जैसे आप लोग के घर का एग्जाम्पल हम बार बार देते हैं कि जो हम लोग का घर होता है, ठीक है ना, जो हम लोग का घर होता है वह ईंटों के बार बार रिपीटेशन से बनता है, ठीक है ना। जैसे तो लोग के घर जौन बनेला तो लोग देख ले जा कि बार बार ईंट का होला जोड़ाला तो हमनी के घर बनेला, बनला ना। तो जौन ईंट बा उ घर के का कहलाई, इकाई सेल कहलाई, यूनिट सेल कहलाई। तो लोग याद हो गई लोई इकाई सेल क्या कहते हैं। अब आते हैं दूसरा का नंबर में, विद्युत रासायनिक सेल क्या है। देखिए कहने का मतलब है ना कि देखिए विद्युत रासायनिक मतलब रसायनों के द्वारा, ठीक है ना, रसायनों के द्वारा विद्युत का निर्माण होगा तो उसे हम कहते हैं विद्युत रासायनिक सेल। याद हुआ कि नहीं याद हुआ, जल्दी बोलेंगे। देखिए विद्युत रासायनिक सेल मतलब केमिकल रिएक्शन के द्वारा, ठीक है ना, केमिकल रिएक्शन के द्वारा यदि हम लोग विद्युत का निर्माण कर देंगे तो वह कहलाता है विद्युत रासायनिक सेल। और आप लोग ऐसे भी बोल सकते हैं, ठीक है ना, कि विद्युत रासायनिक सेल वह युक्ति है या वह सेल है जिसमें रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में चेंज करते हैं। बताइए याद हो गया नहीं, एकदम नाम में बाबू, ठीक है ना, नाम में ही है, बस आप लोग को आराम से यहां से याद हो ही जाएगा, समझ गए ना। तो दूसरा का भी आप लोग क्लियर हो गया कि विद्युत रासायनिक सेल क्या है, मतलब रसायनों के द्वारा, ठीक है ना, केमिकल रिएक्शन के द्वारा हम लोग विद्युत का निर्माण करेंगे तो विद्युत रासायनिक सेल हमनी के कहलाएगा। या आप लोग ऐसे भी बोल सकते हैं, ठीक है ना, कि विद्युत रासायनिक सेल ऐसा सेल है, ऐसा युक्ति है जिसमें रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलेगा, उसको हम लोग विद्युत रासायनिक सेल कहते हैं। अब आते हैं तीसरा नंबर देखिएगा, विलेयता संबंधी हेनरी का नियम क्या होता है। देखिए हेनरी का नियम क्या होता है, एकदम मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो लोग ध्यान से सुनेगा, बुझा गया ना। तो लोग ध्यान से सुनने के बाद तो लोग एक गो चीज यहाँ से याद हो जाए, विलेयता संबंधी हेनरी का नियम। तो याद रखिएगा कि स्थिर ताप पर, ठीक है ना, मतलब ताप नहीं बदलना चाहिए, स्थिर ताप पर किसी, ठीक है ना, किसी द्रव की जो विलेयता होगी वह इसके वाष्प के क्या होती है, समानुपाती होती है, ठीक है ना। वाष्प दाब के क्या होती है, समानुपाती होती है, मतलब पी समानुपाती हमने के एक्स हो जाएगा। मतलब किसी गैस में जो द्रव की विलेयता होगी, ठीक है ना, किसी गैस में जो द्रव की विलेयता होगी वह वाष्प दाब के, ठीक है ना, वाष्प दाब के समानुपाती होती है, यानी वाष्प दाब जितने ज्यादा होगा उसकी विलेयता उतने ज्यादा होगा। तो देखिए पी समानुपाती एक्स हो गया, तो पी बराबर हमने के क्या आएगा, पी बराबर के एच आएगा और एक्स आएगा, और यही नियतांक कहता, कहलाता है हेनरी, ठीक है ना। के एच को ही क्या कहते हैं हम लोग, हेनरी कहते हैं। तो आप लोग को यहाँ से आराम से याद हो गया होगा, ठीक है ना, कि विलेयता संबंधी हेनरी का नियम क्या है। तो स्थिर ताप पर किसी गैस में जो द्रव की विलेयता होती है, ठीक है ना, तो वह समझिए कि उसके वाष्प दाब की क्या होती है, समानुपाती होती है, और पी समानुपाती एक्स करेंगे तो पी बराबर के एच एक्स हो जाएगा, और इस के एच को ही हमने क्या कहते हैं, हमने के हेनरी नियतांक कहते हैं। तो यहाँ से आप लोग का हेनरी का नियम क्या है, यही है। तो आप लोग आराम से समझ गए होंगे, ये सारे pdf में आप लोग को डाल दिए जाएंगे। अब आते हैं देखिए परासरण, ठीक है ना, परासरण का क्रिया आप लोग देखेंगे, यहाँ से परासरण क्या होता है और परासरण दाब क्या होता है। जैसे देखिए, जैसे आप लोग देखेंगे, आप लोग चाय बनाते हैं, ठीक है ना, चाय बनाते हैं तो आप लोग चशनी लगाते हैं। तो आप लोग देखिए चाय में दो कण होता है, एगो पतला होता है एगो मोटा होता है, जो आप लोग चाय डालते हैं, डालते हैं ना, तो चशनी क्या करता है कि जो मोटे मोटे कण होते हैं उनको चशनी रोक लेता है, और जो पातर एकदम लिक्विड होता है वो प्रवाह कर देता है, ऐसे, ऐसे ही ना करता है। तो उसी प्रकार से हमने के परासरण में होता है। परासरण क्या होता है कि जब शुद्ध विलायक, ठीक है ना, जब शुद्ध विलायक अर्धपारगम झिल्ली से पार करके जाएगा, ठीक है ना, तो हमने के क्या कहते हैं, ओकरा के परासरण कहते हैं, ठीक है ना, क्या कहते हैं, परासरण। परासरण एगो क्रिया है, ठीक है ना। परासरण क्या है, वो क्रिया है कि जब शुद्ध विलायक अर्धपारगम झिल्ली से पार करके विलयन की ओर जाते हैं तो उससे हम लोग क्या कहते हैं, हम लोग परासरण क्रिया कहते हैं। अब परासरण दाब मतलब परासरण दाब वह दाब होता है ना कि परासरण की क्रिया को रोक देगा, ठीक है ना। मतलब कि जब समझिए कि विलायक के कण, ठीक है ना, जब अर्धपारगम झिल्ली को पार नहीं करेंगे तो ओकरा के बोलते हैं परासरण दाब, समझ गए ना, क्या बोलते हैं, परासरण दाब हमनी के बोलते हैं। तो परासरण और परासरण दाब में समझ में आ गया ना, परासरण क्या होता है, वो क्रिया होता है, और परासरण दाब क्या होता है, उस परासरण को रोकने वाला बाह्य दाब होता है, समझ गए ना। मतलब इतना बाह्य दाब जो परासरण को रोक दे, ठीक है ना, तो ओकरा क्या बोलते हैं, परासरण दाब हमनी के बोलते हैं। यहां से हो गया। अब देखिए विशिष्ट चालकता क्या होता है, विशिष्ट चालकता चालकता जानते हैं क्या होता है, यह हमनी के विशिष्ट प्रतिरोध के व्युत्क्रम को विशिष्ट चालकता कहते हैं। यानी कहने का मतलब है कि देखिए विशिष्ट प्रतिरोध हमनी के क्या होता है, रो होता है ना, तो यही हमनी के क्या होता है, विशिष्ट चालकता होता है। यानी आप लोग चुपचाप कह सकते हैं कि जो विशिष्ट चालकता होता है, ठीक है ना, ये विशिष्ट प्रतिरोध का व्युत्क्रम होता है। तो आप लोग परिभाषा में लिख सकते हैं कि विशिष्ट प्रतिरोध के व्युत्क्रम को विशिष्ट चालकता हमनी के कहते हैं। एक, एक हमनी के सिग्मा बराबर भी लिख सकते हैं, वन बटा रो हो गया। अब यहाँ से आते हैं मेरे भाई, आगे देखेंगे सिक्स नंबर में डीएनए फिंगरप्रिंट की, ठीक है ना। यहाँ से देखिएगा डीएनए फिंगरप्रिंट की किन्हीं दो उपयोग लिखे, जैसे आप लोग, ठीक है ना, जैसे आ, जो आज का ज़माना है आप लोग देख रहे हैं कि आप लोग मतलब तो लोग कहीं बैंक में जाते हो जा, चाहे तो लोग कोनो काम कराता है, ठीक है ना, तो तो लोग के फिंगर प्रिंट क्या करता है, आधार कार्ड से लिंक रहता है, तो, तो क्या करता है, आप लोग को वेरीफाई करता है, ठीक है ना, क्या करता है, वेरीफाई करता है। तो डीएनए जो फिंगर प्रिंट होता है मेरे भाई, ठीक है ना, डीएनए जो फिंगर प्रिंट होता है यह क्या करता है, ये हमनी के अनुवांशिक की क्या करता है, पता लगाता है, ठीक है ना। मतलब कहेंगे ना कि मतलब हमनी के वंशावली, ठीक है ना, क्या करता है, वंशावली हो गया, पता करता है। जैसे हम लोग कृषि विज्ञान में ये मतलब एक हमनी के प्रयोग करते हैं, समझ गए ना। तो डीएनए जो फिंगरप्रिंट है ना मेरे भाई, इसका उपयोग हमारे जीवन में बहुत है, ठीक है ना। जैसे हमारी पहचान कराएगा, जैसे हमारा फिंगरप्रिंट है तो ये क्या बताएगा कि नहीं ये फिंगरप्रिंट किसका है, मेरा है। तो ये जानते हैं कभी-कभी क्या होता है ना कि कभी-कभी मान लीजिए कोई मतलब क्राइम हो जाता है, तो जहाँ पर उन लोगों के कुछ, अ, हाथ के क्या होते हैं कि उनके फिंगर में प्रिंट मिलते हैं, तो उसे पता लगाया जाता है ना कि हाँ ये फिंगरप्रिंट किस आदमी का है, समझ गया ना। तो ये सरकारी काम में भी प्रयुक्त होता है, या हम लोग मतलब, अ, वंशावली में प-, अ, प्रयोग करने के लिए हम लोग पता कर सकते हैं। फिर उसके बाद हम लोग क्या करते हैं, कृषि विज्ञान में हो गया, हम लोग एकरा में पता कर सकते हैं, समझ गए ना। तो ये हम लोग एकरा में हमनी के प्रयुक्त करते हैं, समझ गए ना। ये सारे आप लोग को वहां लिख के मिल जाएंगे। अब यहाँ आते हैं मेरे भाई, ध्यान से देखिएगा कि भौतिक और रासायनिक अधिशोषण क्या है। देखिए भौतिक में नाम है, ठीक है ना, नाम में है भौतिक। भौतिक में देखिए मतलब ऐसा मतलब अधिशोषण, ठीक है ना, भौतिक और रासायनिक अधि-, देखिए भौतिक अधिशोषण कहने का मतलब है ना कि ऐसा अधिशोषण जौना में कम वांडर मतलब कि जो जौना में वांडर वाल बल काम करे। अब आप लोग जानबे करते हैं कि दुनिया के सबसे कमजोर बल कौन बा, दुनिया के सबसे कमजोर बल हमनी के कौन है, वांडर वाल बंधन है, है ना। अब भौतिक अधिशोषण में वही काम करता है। तो आप लोग लिख सकते हैं कि भौतिक अधिशोषण ऐसा अधिशोषण है जिसमें हम लोग का वांडर वाल बल कार्य करता है, तो हम लोग इसे क्या कहते हैं, भौतिक अधिशोषण हमनी के बोलते हैं। और रासायनिक अधिशोषण, अ, क्या होता है अधिशोषण, तो देखिए रासायनिक, अ, अधिशोषण वह होता है कि ऐसा अधिशोषण जिसमें हमनी के मजबूत बल, ठीक है ना, जिसमें हमनी के मजबूत बल कार्य करता है, तो ओकरा में हमनी क्या बोलते हैं, रासायनिक अधिशोषण हमनी के बोलते हैं। तो याद हो गया, भौतिक अ, अ, अधिशोषण में सबसे दुनिया के कमजोर बल कार्य करता है, ठीक है ना, कौन, वांडरवाल बल। और रासायनिक अधिशोषण में क्या करता है कि हमनी के रासायनिक बल कार्य करता है, समझ गए ना। रासायनिक अधिशोषण में रासायनिक बल काम कार्य करता है और भौतिक अधिशोषण में क्या करता है, हमनी के वांडरवाल बल काम करता है। यहाँ से आते हैं देखिए आठ नंबर में यहाँ जेड एन जिंक धातु के दो प्रमुख अयस्कों का नाम लिखे। देखिए यहाँ लिख दिए हैं, एगो हमनी के जिंक ब्लेड हो गया, ठीक है ना, जो ना कि जेड एन एस बोलते हैं। एगो हमनी के जिन साइट हो गया, जो ना हमनी के जेड एन ओ बोलते हैं। एगो कैलेमाइन हो गया, Z N C O three हमनी के बोलते हैं। तो यहाँ से आप लोग को हो गया याद ना, यहाँ से आप लोग को याद हो गया होगा। देखिए जिंक का हमें क्या गो लिख-, लिखना है, दो गो, तो हम यहाँ तीन गो लिख दिए हैं। एगो जिंक ब्लेड हो गया, एगो हमने के जिन साइट हो गया, एगो हमने के कैलेमाइन हो गया। तीन गो आप लोग के लिख दिए हैं, आप लोग फटाफट इसको लिख सकते हैं या pdf से आप लोग रिवाइज कर सकते हैं, ठीक है ना। तो ये आप लोग का आठ नंबर भी मेरे भाई हो गया, हो गया ना। चलिए यहाँ से आगे चलते हैं, चलिए नौ नंबर में आते हैं। ये सवाल देखिए, ये सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना, ये सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आप लोग ध्यान से तो लोग के देखिएगा, ठीक है ना मेरे भाई, ध्यान से आप लोग देखिएगा, एकदम गर्दा सवाल है। देखिए यहाँ बोला है पायरोफॉस्फेरिक अम्ल का सूत्र है एवं स-, लिखिए संरचना, ठीक है ना। यहाँ देखिए मेरे भाई, यहाँ हमने के पायरोफॉस्फेरिक अम्ल का हमने के सूत्र एवं का लिखना है, संरचना लिखना है। तो ये देखिए हमने के H four P two O seven हो गया, ठीक है ना। ये हमने क्या है, पायरोफॉस्फेरिक अम्ल का हमने के सूत्र होता है। तो कहिएगा सर ये सूत्रवा तो मान लीजिए कि हमने के याद कर लेम जा, तो लोग कहबा जाना कि सर मान लीजिए कि हमने के सूत्रवा तो याद कर लेम जा, लेकिन है संरचनावा हमनी से ना बनी। तो लोग के दिमाग में होती ना कि हमनी के संरचना हमनी के ना बनी, तो लोग सिखावत तनी कैसे बनी। ध्यान से देखा जा, हमनी के हैया एच कै गो मेरे भाई, ध्यान देखा, एजा एच कै गो बा चार गो, आ एजा ओ कै गो बा सात गो। तो पहले एल्कोहल के समूह बनावा, ठीक बा ना। देखो हैया से सात गो बा, देखो एजा से हमनी के एगो ओ एच बनी, एगो ओ एच बनी, एगो ओ एच बनी, आ एगो ओ एच बनी, बनी ना, चार गो बनी ना। तो देखा ए, चार गो ऑक्सीजन हो गइल आ चार गो कौन हो गइल, हाइड्रोजन हो गइल। तो हमनी के और ऑक्सीजन कै गो बचता, तीन गो बचता, कै गो, तीन गो, मतलब ओ थ्री। आ एजा से हमनी का हो गइल, पी टू हो गइल। तो पहले तो लोग का करे के बा, एल्कोहल के समूह बनावे के बा। कै गो बनल, चार गो। अब चार गो बन गइल ना, तो अब ध्यान से देखो पी कै गो बा हमनी के, पी कै गो बा, पी, पी दू गो बा ना, तो, तो लोग के दू गो पी लिख देवे के बा। तो चार गो जौन एल्कोहल के समूह बनल बा, दू गो एकरा में लिखिए जा, दू गो एकरा में लिखिए, बुझा गेल ना। चार गो जौन है एल्कोहल के समूह बनल बा, दू गो एकरा में, दू गो एकरा में। तो देखो एगो एहिजा, देखो ध्यान से देखो, एगो एहिजा हमनी के लिखाइल बा, एगो एहिजा लिखा गइल। आ अब जौन ऑक्सीजन हमनी के कै गो बचल बा, तीन गो ना, जौन ऑक्सीजन हमनी के कै गो बचल बा, तीन गो। तो अब ध्यान से देखा जा, एगो एकरा ऊपरे लगा दिया जा, ठीक बा ना, आ एगो एकरा ऊपर लगा दिया जा, दू गो, आ फिर ई दोनों के जोड़े खातिर एगो ऑक्सीजन लगा दिया जा, बुझा गेल ना। हमनी के ऑक्सीजन कै गो बा, तीन गो, तो एगो एकरा माथ पे दे दो ऑक्सीजन, एगो एकरा माथ पे ऑक्सीजन दे दो, आ फिर ई दोनों के, ठीक बा ना, ई दोनों के जोड़े खातिर एगो ऑक्सीजन हमनी के लाग जाई यही जा, बस हो गइल। कितना आसान बा, कितना आसान बा कि ना बा। पहले तो लोग के एल्कोहल के समूह बना लेवे के बा, फिर आधा आधा कर लेवे के बा, दूगो एकरा पे दूगो एकरा पे, आ फिर अब हमनी के ऑक्सीजन के एगो बा, तीन गो बा, तो एगो एकरा माथ पे एगो ए, ए, एगो एकरा कपार पे दे देवे के बा, आ फिर अब जौन एगो बची ई दोनों के जोड़े खातिर दे देवे के बा। आ याद रखी जा कि ऑक्सीजन, ऑक्सीजन हमनी के हमेशा दू गो बॉन्ड से जुड़ेला, बुझा गेल ना। जैसे हम देखा ए-, एहिजा एगो बॉन्ड, एहिजा एगो बॉन्ड, दू गो बॉन्ड हो गइल, एहिजा हमनी के दू गो बॉन्ड हो गइल, ए, आ आ एहिजा भी दूगो बॉन्ड बा, एगो एहिजा लागल बा आ एगो हाइड्रोजन वाला, बुझा गेल ना। ए- एहिजो दूगो बॉन्ड बा, आ एहिजो दूगो बॉन्ड बा, एहिजो दूगो बॉन्ड बा। तो तो लोग समझ में आ गई होई, ठीक है ना, कि हमने के कैसे यहाँ पर करेंगे। अब यहाँ से आगे चलते हैं मेरे भाई, ध्यान से देखिएगा ओजोन का उपयोग काहे करते हैं। देखिए ओजोन आप लोग याद रखिएगा कि ओजोन को हम लोग लिखते हैं ओ थ्री, ठीक है ना। ओजोन को लिखते हैं हमनी के ओ थ्री, और ओ थ्री हमनी के एगो प्रबल ऑक्सीकारक है, याद रखिएगा। जो हमनी के ओजोन होता है मेरे भाई ना, ये हमनी के एगो प्रबल ऑक्सीकारक है, समझ गए ना। ये क्या है हमनी के, ये हमनी के एगो प्रबल ऑक्सीकारक है। आ ओजोन का पहल का उपयोग हो गया प्रबल ऑक्सीकारक के रूप में। दूसरा का हो गया, जैसे आप लोग देखे होंगे ये जो ट्रेन होती है, ठीक है ना, जो ट्रेन होती है वह एक मतलब कभी कभी आप लोग देखे होंगे, ठीक है ना, चाहे फिल्मी में चाहे कभी आप लोग देखे होंगे रियल में कि बड़े बड़े सुरंग से पार करती है ट्रेन, पार करती है ना। तो आप लोग देखे होंगे कि मतलब उसमें बहुत अन्हारा रहता है, रहता है ना अन्हारा। तो उस अन्हार में क्या होता है ना कि बहुत सारे ऐसे मतलब कुछ सूक्ष्म जीव हो जाते हैं ना कि जो मान लीजिए हमारे लिए हानिकारक करते हैं। तो हम लोग क्या करते हैं कि ओकरा में ओजोन का हम लोग प्रयोग करके क्या करते हैं कि हम लोग ओकरा में से क्या करते हैं, सारे जो जीवाणु होते हैं, कीटनाशक होते हैं जो हमारे लिए हानिकारक होते हैं, हम लोग ओकरा क्या करते हैं, ख़त्म कर देते हैं, समझ गए ना। तो हम लोग ओकरा में प्रयोग करते हैं। तो ये आप लोग का मुख्य रूप से ओजोन का प्रयोग था। बाकी आप लोग को यहाँ से पूरा लिख के बढ़िया से आप लोग को ऐप में आज शामों शाम डाल दिया जाएगा। और जिन भी मेरे भाई को pdf लेना होगा आप लोग फटाफट जाएंगे आप लोग ऐप पर, ठीक है ना, यहाँ से आप लोग pdf ले लेंगे। और आप लोग को बोले थे ना कि 10 मिनट में तो लोग याद करवा देम तो करवा देम, 10 मिनट में 10 गो सवाल कंप्लीट, बुझा गेल ना। और ऐसे ही तो लोग खातिर डेली एगो ना दू गो वीडियो आई Chemistry बुझा गेल ना, एगो चैप्टर वाइज आ एगो तो लोग ऐसे मिक्सर आई, बुझा गेल ना। दू गो एक दिन में वीडियो आई तो लोग ये से खाली क्या करेगा, खाली कंप्लीट करते रहेगा, बुझा गेल ना। ए, दू नंबरिया खातिर अब डराए के नहीं के, बस खाली तो लोग के वीडियो कंप्लीट करते रहेगा बा। बाकी मिलते हैं दूसरे वीडियो में। यदि आप लोग नए होंगे तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा और इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा और प्यारा सा एक कमेंट मार दीजिएगा। जय हिंद।